Hi everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो मंगलवार के दिन का वीडियो है ये और शाम का टाइम है। शाम के करीब पाँच बजने वाले हैं, पौने पाँच बजे का शायद टाइम हो रहा है। तो यहाँ पे कपड़े वगैरह जो डाले हुए थे सुबह धो के वो उठा लिया मैंने। थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि चाय वगैरह पीने में ना ये भी आ गए तो हम लोग बैठ के चाय पीने लगे, बातचीत होने लगी। तो उसमें थोड़ा सा ऊपर जब कपड़े वगैरह डाल देती हूँ ना तो बहुत ही मतलब आना जाना थोड़ा सा आलस जैसे लगता है। गेहूँ भी फैलाया हुआ था धो के तो उसको भी जो है ढक दिया। अभी एक दिन और धूप लगेगी तब जाके सूखेगा। और कपड़े वगैरह उठा के ले आई। फिर सब्जी आ गया था तो यहाँ पे जो है ना सब्जी वगैरह काटने बैठ गई हूँ। तो आज ना वो एकादशी का दिन है, आ, मतलब तुलसी विवाह है। तो मैं बहुत ज़्यादा मतलब आ, उससे विवाह नहीं करती हूँ, लेकिन सिंपल सी पूजा करती हूँ जो है। तो ऊपर जाके छत पे ही करना होता है। तो मैंने सोचा कि ये जो है पहले सब्जी वगैरह का काम कर लेती हूँ, उसके बाद थोड़ा सा अंधेरा हो जाएगा, जब दिया बत्ती का टाइम हो जाएगा तो जाके पूजा कर लूँगी। तो नीचे दिया जलाना फिर ऊपर करना थोड़ा टाइम लगेगा, तो खाना के लिए लेट हो सकता है। तो इस वजह से सब्जी वगैरह का काम ना सोचा पहले निपटा दूँ। इनसे बोला हुआ था कि छत पे जो है जहाँ तुलसी जी का पौधा लगा हुआ है तो वहाँ पे इन्होंने जो है धो दिया है सब कुछ। और ये बोल भी रहे थे कि चलो पूजा कर लिया जाए उसके बाद खाना में लगना, लेकिन मुझे था कि नहीं थोड़ा अंधेरा हो जाए, इतना उजाला में अभी नहीं होगा, अंधेरा हो जाता है तभी होता है जो है। तो इनको ना जाना था आज, मतलब खाने का यहीं पे गांव में ही कुछ निमंत्रण, मतलब ये बाटी चोखा का प्रोग्राम है, तो उसमें इनको जाना था। तो ये जल्दी जल्दी कर रहे थे कि चलो पूजा ख़त्म करवा देता हूँ, ऊपर नीचे बार बार करना होगा। लेकिन मैंने कहा नहीं आप जाइए, मैं कर लूँगी, थोड़ा वो हो जाएगा तभी। तो बस सब्जी वगैरह कट करके रख दिया और यहाँ पे ऊपर सारा सामान वगैरह ले आई। कई बार मुझे आना जाना पड़ गया जो है। तो वही है, ऊपर नीचे करने में ना थोड़ा सा हो जाता है दिक्कत। तन्मय भी नहीं है तो वो भी आ, गया है ट्यूशन के लिए, तो उसको भी आने में काफ़ी टाइम हो जाएगा। तो मैं अकेली ही थी तो मैंने सोचा चलो कर लेती हूँ। तो तीन चार बार तो ऊपर नीचे करना ही पड़ा। तो बस यहाँ पे, और ऊपर ना लाइट भी नहीं है, जैसे वो एक लगा हुआ है होल्डर वगैरह तो है, लेकिन उसमें ना हल्का फुल्का मैंने उसको जो है छुआ ही नहीं कि उसमें कभी-कभी ना करेंट आ जाता है, तो फिर मैंने जो है उसको नहीं वो किया, टच नहीं किया। यहीं पे जो है मोबाइल जला के ही, फ्लैश लाइट जला के ही पूजा कर ली और दिया वगैरह जलाया था तो उससे उजाला आ रहा था। पूजा मतलब करने लायक था, उतना ज़्यादा मतलब ये नहीं था कि बहुत ज़्यादा अंधेरा है। तो बस वही सिंदूर बिंदी और माता रानी को सारा कुछ चूड़ी वगैरह लगाना, रक्षा से सब कुछ मतलब रक्षा बांधा जाता है। और इधर लड्डू गोपाल को भी ला के रखा हुआ है ऊपर, और इधर जो है गणपति जी हैं। तो किसी भी पूजा में पहले जो है गणेश जी की ही पूजा की जाती है। तो बस वही जितना मुझे मतलब आता है उतना मैंने कर दिया और बहुत ही सिंपल तरीके से करती हूँ, बहुत ज़्यादा तामझाम कुछ नहीं करती हूँ जो है। और उसके बाद यहाँ पे लास्ट में आरती कर ले रही हूँ। आसपास ना बहुत ज़्यादा आज जो है डीजे वगैरह बज रहे हैं, पटाखे भी बज रहे हैं, पता नहीं तुलसी विवाह के लिए ही कि क्या है। गाना वगैरह तो बज रहा था तुलसी जी का भी, और उसी में छठ का गाना भी, मतलब जिसका जो मन कर रहा है ना वही जो है। आजकल पूजा वगैरह से ज़्यादा ना वो हो गया है, मतलब खूब सारे डीजे वगैरह बजते हैं, नाच गाना यही सब जो है। तो बिल्कुल भी मैंने फिर वो नहीं लिया कि कॉपीराइट आ जाएगा म्यूजिक वगैरह लूँगी तो। बिल्कुल भी ऊपर ना बहुत ज़्यादा शोर हो रहा था, मेरी आवाज़ तो बिल्कुल, आरती वगैरह मैंने किया ना तो मेरी आवाज़ बिल्कुल आ ही नहीं रही थी। तो बस यहाँ पे पूजा कर ली है मैंने और अच्छा लगता है, मतलब ऊपर देखिए अंधेरा है लेकिन फिर भी ना दिए वगैरह मैंने जला दिए हैं तो अच्छा लग रहा है जो है। और यही फ़ोन की ही लाइट है तो उससे काफ़ी उजाला हो गया है। तो बस यहाँ पे पूजा वगैरह ख़त्म करने के बाद अभी प्रसाद सारे कुछ मतलब सारा कुछ वहीं छोड़ दिया है कि थोड़ा देर रहने देती हूँ और नीचे आ गई और फटाफट से जो है ना पहले सब्जी वगैरह तुरंत जो है डाल दिया कढ़ाई में, मतलब छौंक लगा दी कि फटाफट से खाना बन जाए। इधर आटा भी लगा दिया है। तो वही रहता है, पापा का ही थोड़ा सा रहता है ना, उनको मतलब जल्दी चाहिए होता है। और अभी तो जैसे धीरे धीरे ठंड बढ़ रही है ना तो बहुत ज़्यादा वेट नहीं कर सकते हैं, मतलब उनका हो जाता है कि नहीं आठ सवा आठ तक दे दो।
तो बस इसीलिए ना जल्दी जल्दी मैंने किया। और यहाँ पे जो बर्तन शाम को धुले हुए थे इनको भी लगा ले रही हूँ। बाकी मसाला भी जैसे भून रहा है, आटा लगा दिया है, तो सब्ज़ी होने में अभी थोड़ा टाइम है, तब तक ये जो है आ, काम सारे निपटा ले रही हूँ, जो भी छोटे छोटे काम हैं, मतलब जितना देर सब्ज़ी होगा, क्योंकि सब्ज़ी होने के बाद ही वही आ, रोटी वगैरह बनता है। तो बस बर्तन लगाया और जो ये शाम के बर्तन हैं, टिफ़िन वगैरह हो जाते हैं, चाय के ये सब हो जाते हैं ना, आजकल थोड़े से ज़्यादा ही हो जाते हैं। गर्मियों में ना थोड़ा सा कम हो रहा था, लेकिन अभी थोड़ा सा मतलब बर्तन ज़्यादा हो जाते हैं। और ये जो चढ़ाया था मैंने फल वगैरह, सिंगाड़ा और ये सब, तो उसको धुला हुआ था, तो ये सब भी भगोना वगैरह भी हो गया। तो ये सब बर्तन धोने के बाद अभी सिंक को अच्छे से क्लीन कर ले रही हूँ कि अब मुझे ना मतलब खाना बनाने के बाद बहुत ज़्यादा इसका सिंक की क्लीनिंग बहुत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि अब जो बर्तन निकलेंगे वो तो मैं बाहर ही रख देती हूँ। बाकी एक आध ही बर्तन रहेंगे मुझे धोने के लिए, आ, बाकी सब जो है सुबह वही मंजू आंटी धोती हैं, तो वो सब जो है ना टब में करके बाहर ही रख देती हूँ।
तो सिंक को जाली सिंक की और ये टाइल्सें जो हैं आसपास की, इन सबको अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लिया। अब सुबह ना टाइम थोड़ा सा कम मिलता है, जैसे बहुत ज़्यादा अगर हम डीपली क्लीनिंग करेंगे ना तो बहुत समय लग जाता है। सुबह जैसे दिन छोटे होने लगे हैं ना तो सुबह का टाइम ऐसे बीतता है ना जैसे कि मतलब काम करते करते ही ना टाइम कब मतलब ख़त्म हो जाता है, बहुत ज़्यादा समय हो जाता है, पता ही नहीं चलता। और थोड़ा सा भी अगर पाँच दस मिनट इधर उधर किया ना तो फिर लेट हो जाएगा, ऐसा हो रहा है। और शाम के टाइम ना थोड़ा सा समय ज़्यादा मिल जाता है, मतलब शाम का समय लगता है कि क्योंकि अंधेरा जल्दी होता है तो काम भी हम जल्दी स्टार्ट कर देते हैं, तो घड़ी तो उसी टाइम से चलती है, लेकिन वही है सारा मतलब अंधेरा का, सुबह का तो मतलब नहीं पता लगता है। सुबह तो जैसे लगता है ना कि घड़ी भी तेज़ भाग रही है, जबकि ये लोग बोलते हैं, जब मैं बोलती हूँ ना सुबह कि दिन बहुत छोटे होने लगे हैं, सुबह का टाइम तो पता ही नहीं चलता, तो ये बोलते हैं ना कि अरे समय एक घंटे का एक ही घंटा रहता है, ऐसा थोड़ी ना है कि ठंड में एक घंटे का आधे घंटे में एक घंटा हो जाएगा। लेकिन पता नहीं हम लोगों को तो ऐसा ही लगता है कि <laughs> सुबह का टाइम बहुत कम हो गया है, शाम को थोड़ा सा सही रहता है, तो शाम को ना एक्स्ट्रा काम जो है अच्छे से निपटा सकते हैं। तो बस वही सब धोने के बाद, सिंक वगैरह क्लीन करने के बाद तब तक सब्जी हो गई थी, तो बस यहाँ पे पराठे बना रही हूँ। तो ये पराठा ना जो हम लोग दोहरी पराठा इसको बोलते हैं, जैसे दो रोटी को एक ही में बेल के और जो है बीच में अच्छा सा मतलब तेल लगा लिया और उसके बाद इसको बनाते हैं। इसमें टाइम थोड़ा कम लगता है और अच्छा भी लगता है, लेकिन जो ट्रायंगल वाला पराठा बनता है ना वो टेस्टी ज़्यादा लगता है सभी को, मतलब मेरे घर में। ये वाला मैं जल्दबाजी जिस दिन रहती है ना उस दिन बना देती हूँ कि जल्दी जल्दी ये बन जाएगा। तो बस यहाँ पे देखिए दोनों पराठे अलग-अलग भी कर लिए हैं, तो तेल अच्छा सा अगर लगा रहता है बीच में ना तो पराठे जो है अलग-अलग हो जाते हैं आराम से। तो तन्मय से बोल दिया था कि मूली वगैरह तुम कट कर दो, तो उसने कट किया और ले जाके दादा को खाना दिया। उसके बाद फिर उसको भी मैंने निकाल दिया और अपने भी खा लिया। इनको खाना नहीं था तो हम ही तीन लोग थे बस। तो फटाफट से खाना पीना होने के बाद अभी लग गई हूँ जो है किचन क्लीन करने में। तो आज मुझे ये गैस स्टोव सब साबुन से साफ़ करना था, क्योंकि बहुत दिन हो गया था, शायद दीपावली से पहले का ही मैंने ये साबुन से साफ़ किया है। वैसे उस लिक्विड से तो करती हूँ, मगर फिर भी ना इससे भी साफ़ करना ज़रूरी हो जाता है। जैसे रोज़ ऑयली वगैरह कुछ बनता है, पराठे वगैरह हम बनाते हैं ना, तो फिर वो कितना भी हम साफ़ कर लें, अगर साबुन से नहीं साफ़ करते हैं ना तो थोड़ा सा मतलब आ, उतना अच्छा साफ़ नहीं होता है। तो बस एक दो दिन से मैं सोच रही थी, लेकिन वही है कि सुबह के टाइम फिर नहीं समय मिल रहा था, तो मैंने सोचा ना कि रात को ही इसको करती हूँ। सुबह तो और घर की पूरी साफ़ सफाई सब कुछ करना होता है तो नहीं समय मिलेगा। रात को अच्छा है कि बाकी और काम तो हो ही चुके हैं, खाना पीना सब कुछ हो गया है, तो आधे घंटे लगेंगे सब कुछ साफ़ करने में पूरा, तो हो जाएगा। और थोड़ा जल्दी जल्दी खाना वाना किया तो समय भी था, उतना ज़्यादा लेट भी नहीं हुआ था। और ये भी ना अभी नहीं आए हैं, जब तक मैं ये किचन क्लीन कर रही थी, शुरू किया मैंने, तब तक ये नहीं आए थे। तो बस यहाँ पे साबुन से अच्छे से जो है रगड़ रगड़ के स्क्रबर से पूरा वो किया, उसके बाद वही कपड़े से जो है भीगे हुए कपड़े से अच्छे से पोंछ ले रही हूँ। तो सारा सामान वगैरह जो भी रखे हुए हैं उनको नहीं जो है धुलना वुलना नहीं है, सिर्फ पोंछ दूँगी जो भी है। बाकी तो बीच बीच में ऐसे धोती रहती हूँ तो बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा गंदा नहीं है, लेकिन गैस स्टोव और प्लेटफॉर्म ये दोनों मुझे साफ़ करने थे। ये थोड़ा सा ना मुझे लग रहा था कि गंदा हो गया है, और जब दिमाग में ये बन जाता है ना कि गंदा हो गया है, तो जब तक उसको साफ़ ना कर लो ना तब तक जो है आ, मन नहीं मानता है। फिर ये होता है ना कि जब भी टाइम मिले, चाहे दिन हो या रात, बस उसकी सफाई कर लो जो है। तो ऐसा होता है, मतलब <laughs> एक सफाई का कीड़ा जो है ना ऐसा रहता है कि कुछ भी हो हमें साफ़ करना ही है। तो अभी उधर का पूरा साफ़ करने के बाद इधर भी जो है वही स्क्रबर से अच्छे से लगा के साफ़ कर लिया है और सारा सामान हटा हटा के जो है प्लेटफॉर्म अच्छे से पोंछ रही हूँ। बाकी और ये ऑर्गेनाइज़र वगैरह ये सब नहीं धोने हैं, बस ये सब चीज़ें। मसाला स्टैंड ये मैंने अभी दो तीन दिन पहले इसको भी पोंछ वोछ दिया था। तो ऐसा करने से सही रहता है कि बहुत ज़्यादा टाइम एक ही दिन नहीं लगता है। और तब तक ना ये भी आ गए हैं, तो बस वही वहाँ जो बाटी चोखा ये सब बना था ना, तो बता रहे थे कि कैसे क्या हुआ और ये हुआ वो हुआ, तो मतलब थोड़ी मस्ती ही चल रही थी वहाँ पे भी, और गांव के लोग ही थे, तो वही अपना बातचीत हम लोग कर रहे हैं। तो ये ना दरवाजे के पास ऐसे ही खड़े होके मतलब पूरा बता रहे थे, और तब तक मैंने बहुत सारा अपना काम जो है बात भी होती रही और काफ़ी सारा काम भी जो है निपटा लिया। आटा दाल चावल ये सब ये घर से ही लेके गए थे, तो वही मैं भी पूछ रही थी कि हो गया कैसे हुआ। तो ग्रुप में बना हुआ था, मतलब सबके जिम्मे कुछ कुछ चीज़ें थी आ, सामान वगैरह ले जाने के लिए। कभी-कभी होता है बीच-बीच में, और ठंड में ये अब ना जैसे जैसे मतलब ठंड रहेगी ये सारी चीज़ें ज़्यादा होगी। गर्मियों में तो कोई नहीं इतना वो करता है, लेकिन ठंड में ना अच्छा लगता है, कहीं जैसे दस लोग हो गए, बारह लोग हो गए, अपना खाना वगैरह बनाए तो काफ़ी लोग हो गए थे। वही बता रहे थे कि बहुत ज़्यादा लोग हो गए थे, करीब बीस पच्चीस लोग हो गए थे।
तो बस उधर का प्लेटफॉर्म और गैस स्टोव सब कुछ साफ़ कर दिया और जो भी पोंछने वाला था सब तेल का जो है वो कंटेनर वगैरह सब मैंने पोंछ दिया है। उसके बाद यहाँ पे बर्तन तो धुल ही लिए थे, बस एक दो और थे तो उन सबको जो है ना इधर टॉवल बिछा के बर्तन सारे सूखने के लिए रख दिया है। और अभी यहाँ पे ये बास्केट भी धो ले रही हूँ, ये भी काफ़ी गंदा हो रखा था। इसको मैं हफ्ते में दो बारी साफ़ ज़रूर ही करती हूँ, लेकिन इस बार हफ्ते दिन से ज़्यादा हो गया, इसको मैंने साफ़ नहीं किया, तो ये ना बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा था। और पानी के दाग ऐसे होते हैं ना कि अगर ज़्यादा दिन छोड़ दिया जाए ना तो फिर वो जल्दी निकलते भी नहीं है, जल्दी छूटते भी नहीं है, कितना भी रगड़ा जाए। और प्लास्टिक पे से ना तो बहुत मतलब एकदम ज़िद्दी हो जाते हैं, बहुत मेहनत लगती है छुड़ाने में। इसी वजह से मैं जल्दी जल्दी ही साफ़ करती रहती हूँ कि ये साफ़ ही रहे, बहुत ज़्यादा गंदा ना हो। लेकिन बस वही है, थोड़ा सा लापरवाही करो ना तो फिर चीज़ें रह जाती हैं। हाँ, छोड़ दिया तो बहुत ज़्यादा थोड़ा मेहनत ज़्यादा करना पड़ा मुझे, बहुत टाइम लगा इसे एकदम रगड़ने में। और नीचे वाला जो है ना ट्रे, वो तो जल्दी साफ़ हो जाता है, ऊपर का ये जाली वाला बास्केट है ना, इसको टाइम लगता है। इसमें ना स्क्रबर जो है लोहे वाला जिससे मैं साफ़ करती हूँ वो फंस जाता है, टूटता भी है, तो इसी में थोड़ा सा मेहनत जो है ज़्यादा लगता है। तो बस यहाँ भी प्लेटफॉर्म जो है पूरा इसको भी रगड़ लिया है और ये ट्रे वगैरह सब कुछ धो दिया है, तो पूरा जो है प्लेटफॉर्म का काम ख़त्म हो गया है। आ, सब कुछ ऊपर का जो है आ, कर दिया है। यहाँ पे ये वाइपर भी इसको भी साफ़ कर दिया है। तो जितनी चीज़ें जो है ना याद आती जाती हैं उसको ऐसे ही साफ़ करती रहती हूँ। और इकट्ठे एक ही दिन ना मतलब पूरी क्लीनिंग नहीं करती हूँ, बारी बारी ही करती रहती हूँ कि एक दिन बहुत ज़्यादा मेहनत ना लगे। हाँ, महीने में एक आध बार जैसे एक दिन होता है मैंने डीप क्लीनिंग शेयर की हुई है तो उस तरह से महीने दो महीने पे इस तरह करती हूँ, तो उस दिन ना पूरा दिन लग जाता है। मतलब सुबह खाना वगैरह बनाने के बाद लगो और फिर शाम हो जाती है सफाई करने में, तो उस तरह से बहुत कम करती हूँ। और इसी तरह से ज़्यादा करती हूँ कि ज़्यादा टाइम भी ना लगे, मेहनत भी ना लगे और चीज़ें साफ़ भी रहें। तो ऊपर का सब कुछ साफ़ करने के बाद अभी यहाँ पे ये दरवाजे वगैरह भी पोंछ ले रही हूँ। तो नीचे वाले ना थोड़े से ज़्यादा ही जल्दी जल्दी गंदे होते हैं। कपड़ा वगैरह तो ऐसे मारती रहती हूँ डेली, मतलब सारे पे नहीं, ऐसे सामने या फिर इधर सिंक की तरफ, लेकिन कॉलिन से थोड़ा सा जैसे हो जाता है ना, तीन दिन चार दिन या हफ्ते दिन कभी कभी हो जाता है, तो ऐसे करती हूँ। ऊपर वाला अभी नहीं कर रही हूँ, उसको जो है बाद में करूँगी किसी और दिन। नीचे वाले ही थोड़े से ज़्यादा गंदे लग रहे थे तो इनको कर दिया है। और अभी यहाँ पे फ्रिज को भी पोंछ दे रही हूँ। तो ये फ्रिज वगैरह तो डेली का ही रहता है, तो वो अब जो है ना मैं रात को ही किया करूँगी कि सुबह थोड़ा सा ना कम समय में मतलब सुबह समय कम रहता है तो रात को ये सारे काम हुए रहेंगे ना तो सुबह नहीं करना पड़ेगा। सुबह फिर वही जो डेली वाला मतलब होता है कि दस मिनट में, पंद्रह मिनट में काम ख़त्म हो जाएगा, प्लेटफॉर्म, गैस, बर्तन वगैरह ये सब रहेंगे। और अच्छे से जो क्लीनिंग होगी वो रात को ही कर लिया करूँगी तो सही रहेगा। तो बस सारा काम जो है फिनिश कर दिया है बिल्कुल और किचन एकदम चमक गया है, बढ़िया सा साफ़ सुथरा हो गया है। अभी ये रैक वगैरह साफ़ करने हैं तो वो होगा मतलब अब इधर वही धीरे धीरे ही करती रहूँगी। टाइम ज़्यादा होने लगा था ना तो फिर मैंने छोड़ दिया कि नहीं उसको कभी भी कर दूँगी, उसमें टाइम ज़्यादा नहीं लगता, उसको सुबह भी कर सकती हूँ जो है। तो बस पूरा किचन जो है एकदम नीट एंड क्लीन हो गया है, साफ़ सुथरा। अभी जो है दूध पापा को और तन्मय को दे दिया है, बाकी मैंने नहीं लिया है और इनको अभी नहीं दिया है। तो बस हम दोनों लोगों के लिए जो है दूध गर्म करूँगी। बर्तन वगैरह ये सुबह जो है लगाऊँगी, क्योंकि बर्तन ना जो है या तो मैं फिर पोछूँ तो पोछने पे भी कुछ बर्तन है जैसे टिफ़िन वगैरह है ना, पोछने से अच्छे से नहीं सूखते हैं, तो ऐसे ही छोड़ ही देती हूँ कि सुबह ही जो है इसको रखूँगी। तो बस यहाँ पे आ, सारा काम वगैरह तो ख़त्म हो ही गया है सब कुछ। बाहर का भी सब्जी वगैरह भी सुबह के लिए भी मैंने वही मूली के पत्ते वगैरह सब थे तो उन सबको भी कट कर दिया है। तो अब बहुत ज़्यादा कोई काम मतलब अब नहीं है आ, करना मुझे। तो लास्ट में यहाँ पे दूध गर्म कर ले रही हूँ अपने लिए और इनके लिए। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग आप सबको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching, good night.